हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल में और आज हम बात करने वाले हैं देरहदून के बारे में तो काफी समय से वीडियो नहीं बना पा रहा था तो आज कुछ कॉफी में जो मैं लिखा था देरहदून के बारे में उसे संबन्दी जितनी भी जानकारिया हैं वह आज आप लोगों के साथ साजा कर रहा हूँ तो देख लेते हैं देरहदून के बारे में ऐसे कौन से फेक्ट है जो एक जान में पूछे जा सकते हैं ठीक है परतिसात की द्रिष्टी से सबसे कम ऐसी देरहदून में निवास करते हैं अगर आपने उत्राखन में जैन जाती वाला चप्टर पढ़ा होगा तो वहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि सबसे कम जो ऐसी हैं परतिसात की द्रिष्टी से हो कहा है देरहदून में है प् 1975 में इसे मेरट मंडल से गड़वाल मंडल में मिलाया गया अब बात कर लेते हैं देरदुन के परमुक संस्तान या संगठनों के बारे में Institute of Drilling Technology उत्राखन जलविदूत निगम दो संस्तान तो ये हो गए भारतिया खान बीरो भारतिया वन्यजीव संस्तान तो ये सभी संस्तान और संगठन आपको याद रखने जरूरी हैं ये कई बारे एक जब में पूछे भी जा चुके हैं तो ध्यान रखेंगें इंस्ट्यूट उप डिलिंग टेक्नोलोजी दूसरा है उत्राखन जलविदूत निगम भारतिया खान बीरो और भारतिया वन्यजीव संस्तान ठीक है भारतिया वन अनुसंदान संस्तान केंद्र एक्सन एंड रिसर्च सेंटर 1988 में इस्तापना डॉक्टर पीर्टांबर दद बर्थवाल हिंदी अकादमी और क्या है ओयल एंड नेचुरल गैस कॉर्परेशन और राज्य अभी लेखागार इसके अतरीक ते कई ऐसे संस्तान और संगठाने जो देरादून में इस्तित है वो मैं इस वीडियो में नहीं बताऊँगा वो अगले वीडियो में बात करेंगी पुरे डिटेल से अब देख लेते हैं देरादून के परमुख मंदीर हुआ दर्सनिया इस्तल टपकेस और महादेब मंदीर देरादून से लगबग 6 किलिमिटर दूर है गड़ी कैंट में फन वैली है देरादून से लगबग 25 किलिमिटर दूर गुच्चू पानी यहां रोबर्स गुभाएं है और यहां पिर कह सकते हैं चोरों की गुभाएं रोबर्स इंगलिस का सब्द है आप चोरों को गुभाएं भी याद करें क्योंकि अगजब में पूछा जा सकता है कि चोरों की गुभाएं खाएं इस्तित है सहस्त्रधारा जहां पर कौन सी नदी बैती है वाल्दी नदी बैती है और जो यहां पर पानी हो क्या है गंदक जले ठीक है वाल्दी नदी में जो पानी है उसमें क्या गंदक पाया जाता है अगला है भागी रती रिसॉर्ट्स ये गौलापार हल्द्वानी में बन रहा है देरादुन के नवदा गाउं के निकाट पहाड़ी पर महारानी कर्णावती का राज बहवन था तो प्रस्थ बन सकता है कि किस गाउं में महारानी कर्णावती का बहवन था तो नवदा गाउं आसन बेराज को गड़वाल मंडर विका कुन से हैं देख लेते हैं लक्षमन सिद्पीट कालू सिद्पीट मानक सिद्ध और मांडू सिद्ध कहां कहां कि लोगे सा इतना डीटेल में जाने की जरुवत नहीं है भानिया वाला से लगबग चार क्रिमेटर दूर है ये भुट्टी गाउं में है और ये पस्टीवी प् में देरादुन के जो बहुत इस्तुप का घाटन है वो तिब्वतियों द्वारा जो उनके धर्मगुरु थे दलाई लामा द्वारा कब किया गया 28 अक्टूबर सन 2002 में दूसरा है देरादुन घंटागर का जो सिलन्यास है वो 24 जुलाई 1948 को तत्कालिन उत्तरप्रदिस की राजेपाल सरोजनी नाइटगवण धूरा किया गया अगला है देरादुन दिल्ली मार्क पर 15 नपैसे क्या गौतम कुन के नाम से भी जाना जा सकता है तो बरह प्रसन बन सकता है या स्कित ऑलन कहा है यह चंद्रबनी नामग। इस तल कहां पर है तो देरादुन में है यह ठीक है देरादुन से लगबाग साथ किलिमेटर की दूरी पर ध्यान रखेंगे चंदरबनी जबकि चंदरबनी मंदीर कहा है तेरी गडवाल में जिस प्रकार से सुरकंडा मंदीर देखेंगे आप सुरकंडा मंदीर कहा है तेरी सांतरे दोनों में देहरादु निस्ति जो खलंगा इसमारक है नेपाली आर्मी सेना नायक बलबद्र थापा एवं बिर्टी सेना के सेना पती जन्रल क्लेशपी के साहास को समर्वित है देहरादु की जो अन्य मंदीर है संतला दिवी मंदीर माता डार्ट काली मंदीर ठीक है यह दो मंदीर आपको याद रखने है तो बस इस वीडियो से इतना ही समय समय पर जब भी समय मिलेगा मैं आप तक अपने वीडियो पहुचाता रहूंगा या नोट्स के या चंद वन्स जो भी टॉपिक सुरू होगा इसके बाद बसे मैं आदूनिक भारत सुरू करने की सो